Hello friends, welcome once again in Sunder Sir's classes. तो चलिए स्टूडेंट्स, आज का ये मेरा वीडियो है कुछ ऐसे नाउन वर्ड्स के लिए है जो बहुत ही कंफ्यूजिंग होती है और जिनका प्रयोग हम डे टू डे लाइफ में बहुत ज़्यादा करते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी बहुत सारे जो लोग हैं, मैं तो कहता हूं कि मैक्सिमम जो लोग हैं इनका यूज जो है वो गलत वे में करते हैं। कुछ एक एजुकेटेड पर्सन भी जो है ऐसे हैं जो इनका प्रयोग गलत तरीके से करते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे ही चुनिंदा वर्ड्स, नाउन वर्ड्स जो हैं उनके बारे में आपको बताऊंगा कि ये वर्ड्स हम प्रयोग कैसे करते हैं, किस रूप में करते हैं, जबकि वास्तव में इनका प्रयोग क्या होता है। तो ऐसे ही कुछ वर्ड्स के बारे में आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। वीडियो को लास्ट तक आप ज़रूर देखिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए स्टूडेंट्स, हम इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो चलिए सबसे पहले जो हम वर्ड्स ले रहे हैं जो बहुत ही कॉमन है, अक्सर आपने सुना होगा, स्टूडेंट्स ने भी इसका उच्चारण करते समय बोलते बोलते हुए भी देखा होगा कि जैसे हम अक्सर क्या कर देते हैं, कजिन ब्रदर या कजिन सिस्टर का साथ हम she is my cousin sister, he is my cousin brother, तो हम इसका यूज आपने बिल्कुल जनरली जो है सुना होगा। तो जो है ये हमारा क्या है, ये इधर रॉन्ग यूज लिखे हुए हैं और राइट जो है सही प्रयोग इनके क्या होते हैं, तो आप ये देख लीजिए। कजिन के साथ कभी भी कोई ब्रदर या सिस्टर नहीं लगता है। She is my cousin, he is my cousin. तो आपने इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि कजिन के साथ ब्रदर या सिस्टर आपने नहीं लगाना है। ये पहला हमारा वर्ड था। अब तो आपको पता चला होगा कि कितने जो है स्टूडेंट्स इसका रॉन्ग जो है प्रयोग हम करते हैं। नेक्स्ट वर्ड देखिए, नेक्स्ट वर्ड हम ले रहे हैं भाई पिक पॉकेटर। आमतौर पे हम कह देते हैं पिक पॉकेटर, जेब कतरा। तो पिक पॉकेटर नहीं होता, असल में जो है वो सही जो वर्ड होता है वो क्या होता है हमारा पिक पॉकेट ही होता है वर्ड ये। तो इसका भी आपने अगर आप गलत इसका जो है अर्थ प्रयोग कर रहे हैं तो अपने इस गलती को सुधार लीजिए। तो ये था हमारा नेक्स्ट वर्ड। इसके बाद देखिए अगला वर्ड हमारे पास कौन सा है। अगला वर्ड हम अक्सर जो है ये हमने बहुत ज्यादा यूज करते हुए सुना होगा, what is your good name. Good name, good name और बैड नेम कुछ नहीं होता, ये ध्यान रखना है। अगर आप कह रहे हैं गुड नेम या बैड नेम तो ये आप इसका यूज रॉन्ग कर रहे हैं, गलत प्रयोग कर रहे हैं। रियल में सिर्फ क्या होता है, केवल नेम होता है। What's your name sir, तो केवल आपने कभी भी अगर आप किसी से नाम पूछ रहे हैं तो क्या है कि ट्रेंड सा बन जाता है। कुछ हमारे पास ऐसे वर्ड्स हैं जिनका प्रयोग, गलत प्रयोग करने का एक ट्रेंड बन जाता है और वो ट्रेंड ही जो है ऐसा बना हुआ है कि इन वर्ड्स के साथ हम एक्स्ट्रा जो है वर्ड्स, यानी अपने आप को ज़्यादा इंप्रेसिव दिखाने के लिए हम अननेसेसरी जो है वर्ड्स को हम ऐड कर देते हैं इनके साथ, लेकिन वास्तव में वो ग्रामेटिकली या फिर जो है एक इंग्लिश के रियल मीनिंग के साथ जो है वो गड़बड़ हो जाती है। तो ये ध्यान रखना आपने, जब भी आप कभी पूछे तो केवल आप लिखेंगे what's your name, what's your good name और बैड नेम, ये हमने नहीं यूज करना, इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट वर्ड लेते हैं। नेक्स्ट वर्ड हम अक्सर यूज करते हैं ब्लंडर के साथ, big blunder, it's very big blunder, it's a small blunder. तो ये चीज का आपने ध्यान रखना, ब्लंडर का मतलब ही होता है बहुत भारी गलती, बहुत भारी भूल। ब्लंडर का मतलब ही होता है बहुत बड़ी या बहुत भारी भूल। तो इसके साथ आपने बिग या स्मॉल लगा के इसका मीनिंग बदलने की कोशिश नहीं करनी है, इसका यूज गलत हो जाएगा। तो ये ध्यान रखना है, बिग या स्मॉल ब्लंडर आपने यूज नहीं करना है, हमने केवल यूज करना है ब्लंडर, it's a blunder. भी एक बहुत बड़ी, ब्लंडर का मतलब ही होता है बहुत बड़ी जो गलती या बहुत बड़ी जो है भूल हो सकती है, तो उसी के लिए यूज किया जाता है। तो इसके साथ आपने बिग या स्मॉल का प्रयोग नहीं करना है। इस गलती को भी अगर आप प्रयोग कर रहे हैं तो आप इसको सुधार लीजिए। नेक्स्ट वर्ड हम लेते हैं स्ट्रॉन्ग ब्रीज। अक्सर हमने कहते सुना बड़ी स्ट्रॉन्ग ब्रीज चल रही है, तो ये चीज का ध्यान रखिए। देखिए स्ट्रॉन्ग जो है वो ब्रीज नहीं होती कभी भी, स्ट्रॉन्ग जो है केवल विंड होती है। विंड के साथ आप स्ट्रॉन्ग यूज कर सकते हो कि स्ट्रॉन्ग विंड is blowing, तो विंड के साथ आप स्ट्रॉन्ग लगा सकते हो। लेकिन ब्रीज जो होता है ना, ब्रीज, ब्रीज हमेशा ही जेंटल होती है, जो हल्की हल्की हवा जो चलती है, मस्त जो जो हवा चलती है, उसी को हम ब्रीज बोलते हैं। तो प्लीज ब्रीज के साथ आपने स्ट्रॉन्ग का या फिर जेंट, जो स्ट्रॉन्ग का या फिर इस चीज अदर वर्ड्स का प्रयोग नहीं करना है। ब्रीज का मतलब ब्रीज ही होता है, जिसका मतलब ही होता है बहुत ही मस्त सी प्यारी सी हल्की हल्की हवा, उसी को हम ब्रीज बोलते हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है कि ब्रीज के साथ हमने स्ट्रॉन्ग ब्रीज नहीं लगाना है, स्ट्रॉन्ग लगाना है तो आप विंड के साथ हम स्ट्रॉन्ग लगा सकते हैं, स्ट्रॉन्ग विंड। तो इस चीज़ का भी आपने ध्यान रखना है, इसको भी अगर आप गलत कर रहे हैं तो इसका भी आप सुधार सकते हैं अपनी। इसके बाद नेक्स्ट वर्ड लेते हैं, एक ये भी हम बड़ा कॉमन यूज करते हैं कि मैंने आज बहुत बुरा सपना देखा, और अक्सर हमारी अज्ञानता की वजह से हम क्या कह देते हैं, बैड ड्रीम, भी बड़ा बुरा सपना। तो देख लिया, सपने को बोलते हैं ड्रीम, और उसके आगे आपने बैड लगा दिया या गुड लगा दिया। तो गुड और बैड ड्रीम के साथ आपने नहीं लगाना, इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है। अगर आपका स्वप्न बुरा है तो उसके लिए प्रयोग वर्ड कर सकते हो नाइटमेयर। नाइटमेयर वर्ड होता है, अगर बुरे सपने की बात कर रहे हैं तो हम नाइटमेयर।
You have to forget it, telling, imagine a nightmare, यानी बुरा सपना समझकर आप इसे भूल जाइए या भूलना होगा। तो बुरे सपने के लिए हम प्रयोग बैड ड्रीम का नहीं करेंगे, ध्यान रखना आपने ये कि बुरे सपने के लिए अगर आपने वर्ड यूज करना है तो आप नाइटमेयर का यूज करेंगे, सपने के साथ गुड या बैड का प्रयोग नहीं करना। ड्रीम ड्रीम ही होता है। चलिए नेक्स्ट वर्ड की तरफ हम देख लेते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारे पास है प्राउडी। ये भी एक कॉमन यूज करते हैं भाई, और ये हमारे दर्शाता है कि हम कितने जो है मतलब एक, अ, अज्ञान हैं इंग्लिश के प्रति। प्राउडी कहते हैं वो तो बड़ा प्राउडी है, he is very proudy. Actual में प्राउडी नहीं होता, केवल क्या होता है प्राउड ही वर्ड होता है। ये प्राउडी वर्ड जो है ये भी नहीं होता, इस चीज़ का आपने ध्यान रखना। घमंडी जिसको हम कह सकते हैं, he is a proud man. तो यहाँ हम कह घमंडी के लिए भी हम प्राउड का ही इस्तेमाल करते हैं। प्राउडी हमने अपनी तरफ से जो है अपने बना लेते हैं। कुछ एक ये ऐसे वर्ड्स होते हैं जो हम अपने आप बना लेते हैं, जिनका कहीं अस्तित्व नहीं होता लेकिन हम बना लेते हैं। तो इन इस प्रकार की अपनी खुद की इंग्लिश से बचना है अगर आपको इंग्लिश में फ्लुएंसी प्राप्त करनी है या अपना इंप्रेशन जो है व्यक्त करना है दूसरों के सामने, तो इस प्रकार की जो ये गलतियां हैं इनसे आपको बचना होगा, तभी आप अपने, अ, जो इंप्रेशन है वो दूसरों के सामने रख सकते हैं। देखिए नेक्स्ट वर्ड और क्या लेते हैं हम। नेक्स्ट वर्ड एक और है, देखिए हम देखते हैं दो वर्ड्स हमारे पास, एक वर्ड होता है हमारे पास स्किल और एक होता है टैलेंट। ये दो वर्ड हैं जिनका दोनों का मतलब ही दक्षता या फिर जो है निपुणता होता है, मिलते जुलते दोनों वर्ड्स हैं, फिर भी दोनों में डिफरेंस है। तो स्टूडेंट इनका अंतर आपको पता होना चाहिए कि दोनों वर्ड्स में क्या अंतर है। तो इनका अंतर जो है मैं आपको बता देता हूं। देखिए जो स्किल होता है हमारे पास, स्किल कुशलता कह सकते हो आप, दक्षता या कुशलता, दक्षता या कुशलता। तो जो स्किल होता है वो क्या होता है, गेट बाय लर्निंग, जो हम किसी चीज को करके सीखते हैं, जो चीज को प्रैक्टिस से करके सीखते हैं, तो जो हमारे पास दक्षता या निपुणता आती है उसको हम स्किल बोलते हैं। जैसे हमने अभ्यास कर करके हमने, आ, कोई, अ, वा-, वाद्य यंत्र बजाना सीख लिया, कोई म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाना सीख लिया, उसमें हम बहुत बड़े पारंगत हो गए, बहुत ज़्यादा जो है मतलब एक्सपर्ट हो गए, तो हम कहते हैं स्किल। तो जैसे कोई हमने कोई चीज़ सीख लिया तो वो क्या होता है, स्किल होता है। जैसे कोई आईटीआई करता है या कोई चीज़ ही प्रकार की कोई चीज़ सीखता है, प्रैक्टिस कर करके सीखता है, वो जो दक्षता आती है उसको हम बोलते हैं स्किल। तो स्किल का मतलब होता है गेट बाय लर्निंग, जो हम सीख के प्राप्त करते हैं, सीख के प्राप्त करते हैं, वो हमारा स्किल होता है। दूसरा बात होता है टैलेंट। टैलेंट का मतलब होता है गुण, यानी कि तो टैलेंट में और स्किल में टैलेंट वो होता है जो इनबॉर्न होता है, जो पैदाइशी होता है। वो कहते हैं नहीं भाई, इसमें कुछ एक हमने देखे हैं कि बहुत सारे ऐसे, अ, एग्जाम्पल आते हैं कि जिनमें जन्मजात ऐसे इस प्रकार के एक्सपर्टनेस होती है, जन्मजात गुण होते हैं उनमें। तो जो टैलेंट होता है वो हमारा किसको हम बोलते हैं, इनबॉर्न बोलते हैं।
एक ड्राइवर जो है, एक ड्राइवर पहाड़ी क्षेत्र में बहुत ही कुशलता से गाड़ी चलाता है, बहुत स्पीड से, बहुत कुशलता से गाड़ी चलाता है, तो वो जो ड्राइविंग है वो क्या होगा, वो स्किल होगा, ड्राइविंग स्किल है वो। तो इसी अगर एक पाँच साल छः साल का बच्चा जो है वो बहुत ही ज़्यादा सवालों के कठिन जो है डिफ़िकल्ट क्वेश्चंस के आंसर बड़ी सहजता से दे देता है, या जो है बड़ी-बड़ी चीज़ें जो है बहुत ही मिनटों में याद कर लेता है, वो टैलेंट कहलाता है, वो होता है टैलेंट, क्योंकि वो ऐसी जो, जो क्वालिटी है वो उसमें इनबॉर्न है। तो ये दोनों में डिफरेंस है, आपने ध्यान रखना। Skill getting by learning, talent inborn, तो ये चीज का भी आपने ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट वर्ड हम लेते हैं एनवी और जेलसी। दोनों का मतलब ही होता है ईर्ष्या। दोनों के प्रयोग में स्टूडेंट अक्सर मिस्टेक करते हैं, और वो मिस्टेक क्या होती है देखिए, दोनों के मीनिंग में थोड़ा डिफरेंस होता है। हालांकि ईर्ष्या जलन होती है, लेकिन दोनों के मीनिंग में फिर भी अंतर होता है। एनवी होता है जो दूसरों की चीजों को देख के हमें जलन होती है, वो होती है एनवी। दूसरे के पास बड़ी चमचमाती गाड़ी ले आया वो, हमें उससे ईर्ष्या हो रही है, तो वो हमारी क्या होती है, वो एनवी होती है। दूसरों की चीजों को देख के हमें जो जलन होती है, ईर्ष्या, वो हमारी एनवी कहलाती है। अब बात होती है फिर जेलसी क्या होती है। जेलसी वो होती है कि अपनी चीज किसी दूसरे की वजह से खोने का जो डर होता है, जो होता है, जो उसके प्रति जो चीजें होती है वो कहलाती है जेलसी। सिंपल सा एग्जांपल देता हूं, जैसे मान लीजिए कोई औरत है, वो अपने पति को किसी दूसरी महिला के साथ अगर देख लेती है तो वहां जो पैदा होती है वो उसको हम बोलते हैं जेलसी, वो होती है जेलसी। तो ये जेलसी और एनवी में डिफरेंस होता है। किसी की वजह से अपनी चीज खोने का भय होता है, वहां से जो हमें जो जलन जो पैदा होती है वो जेलसी होती है, और दूसरे की चीजों को देख के जो हमें, अ, जो हमें ईर्ष्या या जलन होती है उसको हम एनवी बोलते हैं। तो स्टूडेंट ये दोनों वर्ड्स का डिफरेंस जो है आपने अच्छी तरीके से याद रख लेना है, ये आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट बड़ा कॉमन सा वर्ड है, एक रूफ है और एक सीलिंग है। अक्सर जो है बड़े से तो कॉमन से वर्ड्स है, काफी आपको स्टूडेंट्स को पता भी होगा, फिर भी चलिए मैं बता देता हूं रूफ और सीलिंग में क्या अंतर होता है। दोनों का मतलब ही आमतौर पे छत से ले लेते हैं हम, हिंदी में जो है दोनों के लिए छत का प्रयोग करते हैं, लेकिन दोनों में अंतर होता है। तो सीलिंग जो होती है, सीलिंग होती है हमारे छत का निचला हिस्सा, जिसको जो हमें दिखाई देता है, कमरे के अंदर हम हैं और जो छत का हिस्सा हमें दिखाई दे रहा है वो सीलिंग होता है। जैसे आपने देखा होगा जो पंखा छत के लटकता होता है उसका नाम भी सीलिंग फैन इसीलिए होता है क्योंकि वो सीलिंग से लटका होता है। फॉल सीलिंग करता है, जैसे हम कहते हैं ना फॉल सीलिंग करवाते हैं भाई, तो फॉल सीलिंग का मतलब लटकती हुई छत, तो सीलिंग जो है छत का निचला हिस्सा जो हमें नीचे दिखाई देता है, और रूफ छत का ऊपरी हिस्सा होता है जो आसमान की तरफ होता है। तो ये दोनों में डिफरेंस है। तो स्टूडेंट्स ये एक छोटा सा प्रयास था मेरा, और इसी प्रकार से मैंने जैसे आपसे प्रॉमिस किया कि इसी प्रकार के जो है कुछ इंटरेस्टिंग, कुछ फैक्ट्स, और कुछ इम्पोर्टेंट जो है ऐसी जो वीडियोस जो है मैं आपके सामने लगातार लेकर आता रहूँगा। तो आप बस इसी प्रकार से आप मेरे साथ बने रहिए। तब तक have a nice day, thank you.